स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो चलिए चलिए jharkhand बोर्ड का Second Terminal Exam का रूटीन आ चुका है। सेकेंड टर्मिनल एग्जामिनेशन 2023-24 का रूटीन आ चुका है। तो फटाफट दिखाते हैं कि इस डेट में कौन सा एग्ज़ाम है। देखिए दो सेट में एग्ज़ाम है, set A set B. Set A है आठ दिसंबर से और सेट बी है बारह दिसंबर से। अब आपका स्कूल पर डिपेंड करता है कि वो सेट ए लेता है या सेट बी। अगर सेट ए लेगा तो आठ दिसंबर से होगा और अगर सेट बी लेगा आपका स्कूल तो बारह तारीख से आपको एग्ज़ाम देना होगा, उन्नीस तारीख तक। सेट बी वाला उन्नीस तारीख तक है और सेट ए है आठ तारीख से पंद्रह तारीख तक, दिसंबर है ना, दिसंबर। चलिए फटाफट दिखाते हैं। सिक्स टू टेन, यहाँ पे देखिए टेन क्लास का, टेन क्लास का देखा जाए तो अगर सेट ए में एग्ज़ाम होता है तो आठ तारीख को इंग्लिश है, नौ तारीख को साइंस है, ग्यारह तारीख को मैथ है और बारह तारीख को एडिशनल सब्जेक्ट यानी उर्दू या संस्कृत जिसका जो भी है। उसके बाद तेरह तारीख को हिंदी हो गया, चौदह को नहीं है, चौदह दिसंबर को एग्ज़ाम नहीं है, पंद्रह को है सोशल साइंस। ठीक है, ये टेन क्लास हुआ। नाइन क्लास में जो है तो नाइन क्लास का दिखा दे रहे फटाफट। आठ तारीख को है मैथ, नौ तारीख को एग्ज़ाम नहीं है, दस तारीख को छुट्टी है, ग्यारह को मंडे को साइंस है, बारह तारीख को इंग्लिश है और तेरह को सोशल साइंस है, देख लीजिए, और चौदह को हिंदी उर्दू, मतलब हिंदी इसमें रहेगा, और पंद्रह को एडिशनल जो है सब्जेक्ट है, एडिशनल अगर आपका उर्दू होगा तो उर्दू, संस्कृत होगा तो संस्कृत, और अन्य कोई भाषा होगा तो वो होगा। ठीक है, और आठवां क्लास का बात करें तो इंग्लिश होगा आठ तारीख को, नौ तारीख को हिंदी होगा, ग्यारह तारीख को सोशल साइंस होगा एसएसटी, और बारह तारीख को सेकेंड लैंग्वेज संस्कृत या जो भी रहेगा उस उर्दू रहे तो उर्दू, तेरह छुट्टी रहेगा, चौदह को साइंस रहेगा और पंद्रह को मैथ रहेगा। ठीक है, और इसी तरह सेवन क्लास का बात करें तो सेवन क्लास में देख लीजिए आठ तारीख को सेकेंड लैंग्वेज यानी उर्दू या संस्कृत, और नौ तारीख को एग्ज़ाम नहीं रहेगा, दस तारीख को भी संडे है, ग्यारह को इंग्लिश है, बारह को सोशल साइंस है, तेरह को हिंदी रहेगा, चौदह को मैथ और पंद्रह को साइंस। सिक्स क्लास का बात करें तो सिक्स क्लास का आठ तारीख को हिंदी है, नौ तारीख को सेकेंड लैंग्वेज यानी उर्दू या संस्कृत हो सकता है, ग्यारह तारीख को मैथ, बारह तारीख को इंग्लिश है, बारह को इंग्लिश एंड तेरह को साइंस, चौदह को छुट्टी और पंद्रह को सोशल साइंस। ठीक है, अगर सेट ए के हिसाब से एग्ज़ाम होता है तो ये एग्ज़ाम, अगर सेट बी के हिसाब से होता है यानी बारह तारीख से एग्ज़ाम होता है, आप, आपका स्कूल बारह तारीख से अगर एग्ज़ाम लेगा तो बारह तारीख को टेन क्लास का देख लीजिए, टेन क्लास का एडिशनल सब्जेक्ट यानी उर्दू या संस्कृत में से कुछ होगा, तेरह को हिंदी होगा, चौदह को छुट्टी रहेगा, चौदह दिसंबर को छुट्टी है। पंद्रह को सोशल साइंस है और सोलह को इंग्लिश है, सत्रह अठारह अठारह को साइंस है और उन्नीस को मैथ है, ठीक है। नाइन क्लास का बात करें तो नाइन क्लास नाइन क्लास का बारह तारीख को इंग्लिश है, तेरह को सोशल साइंस है, चौदह को हिंदी है, उसके बाद पंद्रह को एडिशनल यानी उर्दू संस्कृत, सोलह का छुट्टी है, सोलह को छुट्टी नाइन क्लास का, अट्ठारह को नाइन का मैथ है, उन्नीस को साइंस है। आठवां क्लास का बात करें तो आठवां क्लास में देख लीजिए, आठवां क्लास का बारह तारीख को सेकेंड लैंग्वेज यानी संस्कृत या उर्दू, तेरह तारीख छुट्टी, चौदह तारीख को साइंस और पंद्रह दिसंबर को मैथ, सोलह को इंग्लिश, अट्ठारह को अट्ठारह को हिंदी या उर्दू जो भी रहे, और उन्नीस को सोशल साइंस। इसी तरह सेवन क्लास का देखें तो सेवन क्लास का बारह तारीख को है सोशल साइंस, तेरह तारीख को है हिंदी, चौदह तारीख को मैथ, पंद्रह को साइंस, सोलह छुट्टी रहेगा, सत्रह छुट्टी, अठारह सेकेंड लैंग्वेज आपका स्कूल में जो भी होता होगा संस्कृत उर्दू, उन्नीस को इंग्लिश। उसके बाद अगर बात करें सिक्स क्लास का तो सिक्स क्लास का बारह तारीख को इंग्लिश है, तेरह को साइंस है, चौदह को छुट्टी है, पंद्रह को सोशल साइंस है और सोलह को हिंदी है, सत्रह छुट्टी, अठारह को सेकेंड लैंग्वेज यानी उर्दू संस्कृत और उन्नीस को मैथ, ठीक है। ठीक है, रूटीन एग्ज़ाम का आ चुका है और हम क्लास भी अभी बहुत कम कर दिए हैं लेना, तो एग्ज़ाम रूटीन आ गया तो अब क्लास सीरियस अब हमको भी होना होगा और आपको भी होना होगा, ठीक है। व्यूज सही से नहीं आ रहा था और और भी कुछ प्रॉब्लम था, उधर अनअकैडमी में पढ़ा रहे थे तो टाइम नहीं मिल रहा था, इसलिए भी वीडियो नहीं दे पा रहे थे। तो एग्ज़ाम रूटीन आ गया और इसके बाद फाइनल एग्ज़ाम भी बहुत करीब है, फरवरी लास्ट में होने का है, मैट्रिक सबका एट नाइन टेन सभी बोर्ड होने वाला है फरवरी में, फरवरी तक। तो अब अगर आपका सपोर्ट रहा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट रहा तो रेगुलर क्लास देने का कोशिश करेंगे और एकदम बिल्कुल एग्ज़ाम की तैयारी, ठीक है। मैथ, साइंस, सोशल साइंस जो भी है एग्ज़ाम की तैयारी, एग्ज़ाम में कैसा कैसा क्वेश्चन आएगा सारा तैयारी आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कराएंगे। लेकिन इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट और लाइक कीजिए तब, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।